स्वागत है आपका मेरे चैनल पर मार्केट की information पर लेकर आ गया हूँ आपके लिए शानदार वीडियो। और इस वीडियो के अंदर में मैं आपसे बातचीत करने वाला हूँ, क्या मार्केट जो है वो गिर सकता है क्या? तो देखिए, मार्केट जब ओपन हुआ था तो मार्केट डाउनफॉल में था, लेकिन मार्केट ने खुद को रिकवर किया वहाँ से, और मार्केट के अंदर में जो रिकवर हुए हैं वो निफ्टी रिकवर हुए हैं, मिड कैप और स्मॉल कैप जो हैं वो रिकवर नहीं हुए, उनके अंदर में आपको वीकनेस देखने को मिली। इसलिए आपका जो पोर्टफोलियो है वो आपको जो है मोस्टली नेगेटिव देखने को मिल रहा है, मतलब डाउन देखने को आपको ज़्यादा मिल रहा है पोर्टफोलियो के अंदर में। अब बात करते हैं कि क्या मार्केट के अंदर में गिरावट हो सकती है क्या। देखिए, मैं बताता हूं आपको कि गिरावट होने का केवल और केवल जो है ना वो एक ही कारण होगा, अगर कोई कारण होगा तो 23 तारीख जो कि मंगलवार है उस दिन है, उसके बीच में आपके पास में फ्राइडे का और मंडे का ये दो दिन बचे हुए हैं। अब आप देखेंगे ना तो इसके अंदर में ये हो रहा है कि भैया इंडेक्स जो है वो कब का, ट्यूसडे का इंडेक्स, वेडनेसडे का इंडेक्स और थर्सडे का इंडेक्स अगले वीक का, वो डबल प्रीमियम के ऊपर में चल रहे हैं अभी फ़िलहाल के लिए, क्योंकि ऑफ budget के कारण। इसलिए मार्केट क्या है थोड़ा सा वॉलेटाइल है, कभी नीचे गया कभी ऊपर गया, कभी नीचे गया कभी ऊपर गया, इस तरीके से मार्केट जो है वो ज़्यादा चल रहा है। अब क्या वो एक वजह है जिसकी वजह से जो है बेसिकली सेंसेक्स डाउन जा सकता है, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो उसके बारे में मैं आपको बताऊं तो वो एक और एक चीज़ जो है वो है टैक्स। अब टैक्स कौन सा भैया, टैक्स तो दो होते हैं, एक तो होता है डायरेक्ट और एक होता है इनडायरेक्ट। तो इनडायरेक्ट जो होता है, जो हम क्या करते हैं बेसिकली सामान वामान खरीदते हैं बाजार से, तो उसका कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता है इतना मार्केट के ऊपर में। उसके अलावा अलग टैक्स जो है वो जीएसटी, उसके लिए अलग काउंसिल बना रखी है। तो जीएसटी के अंदर में ऑलरेडी अमेंडमेंट जो है वो डाउनफॉल के दे रखे हैं, तो वो आपको देखने को फिलहाल मिल सकते हैं। जीएसटी की काउंसिल जो है वो अगस्त के अंदर में वापस होगी आफ्टर टैक्सेशन, तो यहाँ पर आपको वो चीज़ देखने को मिल जाएगी। अब जो एक ही चीज़ बची है वो बचा है डायरेक्ट टैक्स, और डायरेक्ट टैक्स में हमारा जो है वो है capital gain tax, income tax, ठीक है। तो कैपिटल गेन टैक्स जो है वो 15% और 10% आपको पता है लगते हैं। ये हो गया आपका शॉर्ट टर्म का, ये हो गया आपका लॉन्ग टर्म का। अब शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के अंदर में सीन ये हो रहा है कि भैया इसके अंदर में जो टेन्योर है ना लॉन्ग टर्म का, अगर वो उसको इंक्रीज कर देते हैं तो यहाँ पर मार्केट गिर सकता है। ये एक चांसेस है सबसे पहला, ठीक है। दूसरा आ जाते हैं हम अपने इनकम टैक्स की तरफ में, आईटी जिसकी हम रिटर्न भरने वाले हैं, अभी इकतीस जुलाई उसकी लास्ट डेट जो है, तो आप उसको भर देना पहले से। तो फिलहाल उसके अंदर में 23 जुलाई को जो है वैसे ही टैक्सेशन आ रहा है। अब उसके अंदर में क्या हो रहा है, एटी सी होता था, eighty G, eighty D D C, बहुत सारे सेक्शन अलग दे रखे हैं। तो मैं आपको उनके अंदर बताता हूँ, उनके अंदर में जो 5 से 7 लाख वाला जो ये इनकम टैक्स का जो स्लैब है ना, जिसके अंदर में टैक्सेबल हो रही है इनकम, तो ये वाला जो पुराने ओल्ड के हिसाब से, क्योंकि न्यू के हिसाब से तो 7 लाख तक का जो है टैक्स है वो फ्री है, लेकिन जो ओल्ड है फाइव टू सेवन लाख के बीच में जो डिडक्शंस आपको मिलती हैं, उसको इंक्रीमेंट करना चाहिए। अगर वो इंक्रीमेंट होता है तो अच्छा है, नहीं होता तो मार्केट डेफिनेटली आपको डाउन देखने को मिलेगा। तो जो मार्केट है ना, वो पूरी तरह से डिपेंडेंट किस पे, केवल एक ही अमेंडमेंट पे डिपेंडेंट है यहाँ पर। उसके अलावा मार्केट को कुछ नहीं चाहिए। यहाँ पर जो, क्योंकि क्या होता है कि मार्केट के अंदर में कॉर्पोरेट टैक्स है, बहुत सारे टैक्स हैं, ठीक है, वेल्थ टैक्स है और फिर उसके बाद में लग्जरी टैक्स है, बहुत सारे टैक्स है, लेकिन उनसे इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। आम जनता जो सबसे ज़्यादा है उसको कितना फ़र्क पड़ेगा, आम आदमी के लिए बजट में क्या आया, ये क्वेश्चन जो है होना चाहिए बजट के अंदर में। तो फिलहाल मैंने आपको बता दिया कि अगर कोई रीज़न है तो क्यों गिरना चाहिए। चलते हैं उस स्टॉक की तरफ में जो बटने वाला है 100 शेयर के अंदर में। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। कंपनी जिसका मार्केट कैप तो आपको 100 करोड़ के आसपास देखने को मिलेगा, लेकिन जो करंट प्राइस है अगर आप देखेंगे तो पैंतीस सौ रुपये से लेकर सीधा पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास में चली गई है। फेस वैल्यू हज़ार है, तो इसका मतलब क्या 100 टुकड़ों में बढ़ जाएगा, तो उसके बाद फेस वैल्यू तब भी इसकी क्या रहेगी, 10 रहेगी, ठीक है। ये आप एक बार नोटिस में कर लेना अपने दिमाग के अंदर में। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अप ट्रेंड ही आपको देखने को फिलहाल मिल रहा है। नेट प्रॉफिट्स की मैं बात करूँ तो कंपनी ने कोई ज़्यादा खास यहाँ पर चीज़ की नहीं है, कुछ सुधारा नहीं है नेट प्रॉफिट्स के अंदर में, भले ही चाहे वो क्वार्टर हो चाहे वो बेसिकली क्या हो ईयरली हो, बट ईयरली के अंदर में जो लॉसेस हैं वो थोड़े बहुत जो है यहाँ पर कम हुए हैं कंपनी के हिसाब से। कंपनी ने रिटर्न जो है वो 26% का इस साल निकाल के दिया है। फिलहाल के लिए अगर आप यहाँ पर देखें रिजर्व को, तो रिजर्व जो है वो बिल्कुल नेगेटिव जा चुके हैं। बोरिंग जो यहाँ पर 1 करोड़ की थी वो भी जो है 47 करोड़ तक पहुँच चुकी है। इसका मतलब क्या है कि कंपनी डेट फ्री तो नहीं है, कंपनी ने अपने बोरिंग्स को क्या किया है, इंक्रीज कर लिया फिलहाल के लिए यहाँ पर। अब चलते हैं डेटा डेज की तरफ, जो कि पहले 17-18 के आसपास में हुआ करते थे वो 52 हो चुके हैं। तो कंपनी के अंदर में जो है स्थिति जो है यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर होल्डिंग जो है वो 2000 यहाँ पर अगर आप देखेंगे इस क्वार्टर तक, लास्ट चार क्वार्टर से पहले तक जो है प्रमोटर होल्डिंग थी वो थी 75%, जो कि अब डेढ़ परसेंट उन्होंने सेल की और वो किसने खरीदी, जनता ने। पहले जो स्टॉक ऑप्शन के अंदर में जो बेसिकली यहाँ पर होल्डर होते थे, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 2000 के आसपास है और अब 2300 है। इसका अंदर क्या है कि जनता ने इसको खरीदा है। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ ये स्टॉक बटने वाला है 100 शेयर्स के अंदर में, जिसका नाम मैं आपको बताता हूँ जमश्री रियलिटी लिमिटेड, ठीक है, जमश्री रियलिटी लिमिटेड कंपनी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। 1907 की कंपनी है। फिलहाल के लिए कंपनी की जो है उसका J R Ignite business park IT और 2 लाख स्क्वायर फीट का सोलापुर के अंदर में आप देख सकते हैं ऑफिस है। क्लाइंटेज की अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पर clientage company bought in Tata Trent, Tata Booker as a client for their B to B and B to C business. B O T जो उनका बिजनेस मॉडल है वो है बिल्ट, ऑपरेशन और ट्रांसफर करना। रेवेन्यू का जो ब्रेकअप आता है इनका वो आप देखेंगे तो 36% जो है वो रेंटल इनकम है, 43% हॉस्पिटैलिटी सर्विस है और 21% अदर इनकम से आता है।
और जो ऑडिटर्स हैं वो अभी इन्होंने चेंज किए थे twenty six of July 2022 तो मतलब इसका मतलब क्या है कि ऑडिटर जो है वो नए, ऐसा नहीं है कि बार बार चेंज कर रहे हैं, पुराने ही ऑडिटर हैं तो कंपनी के अंदर में कोई दिक्कत नहीं, कंपनी लॉसेस ही दिखा रही है। शॉर्ट टर्म के लिए इस कंपनी को जो है आप होल्ड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है फ़िलहाल के लिए पंद्रह हज़ार रुपये का स्टॉप लॉस आप लगा लें। सपोज़ करिए कि आप अगर दस शेयर भी लेते हैं, डेढ़ लाख के वो शेयर हो गए हैं तो यहाँ पर आपके वो डेढ़ लाख के शेयर जो यहाँ पर आप लेंगे दस शेयर वो हो जाएँगे आपके पास में सौ शेयर का मतलब हज़ार शेयरों के अंदर में वो डिवाइडेड हो जाएँगे। रिकॉर्ड डेट अभी तक कंपनी ने डिस्क्लोज नहीं की, लेकिन जैसे ही आएगी मैं आपके साथ में लेकर चलूँगा। आप काम करते हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी के अंदर में तो देखिए निफ्टी की जो है शुरुआत के अंदर में सुबह कॉल दी हमने पीई की तो हमारा पीई चला। देन वापस से मार्केट रिकवर हुआ तो सीई की कॉल दी, हमारा सीई चला। फिर सीई के बाद में फिर और सीई वापस चला ताकि मार्केट उड़ता गया और हमने यहाँ पर जो है ऑलमोस्ट प्रॉफिट मैं आपको बताता हूँ ग्यारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट कमाया अगर किसी ने चार से आठ लॉट में काम किया है तो। फ़िलहाल के लिए इस ग्रुप की प्राइसिंग है थाउज़ेंड रुपीज़ पर मंथ की दिए गए नंबर पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। अगर आप हमारे केवल और केवल फ्यूचर एंड ऑप्शन या इंट्राडे या फिर स्टॉक ऑप्शन से जुड़ना चाहते हैं, ये तीनों चीज़ें एक ही ग्रुप में मिल जाती हैं। उसकी प्राइसिंग भी थाउज़ेंड रुपीज़ पर मंथ है, लेकिन अगर आप केवल और केवल काम करते हैं स्टॉक होल्डिंग के अंदर में शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के लिए तो उस ग्रुप की प्राइसिंग है three hundred rupees per month की। और अगर आप आज जुड़ते हैं तो आपका जो प्लान है वो 19 तारीख से लेके मतलब 19 जुलाई से लेके 19 अगस्त तक का प्लान जो है वो वैलिड हो जाएगा। तो आप किसी भी डेट पर जुड़ सकते हैं, वहाँ से आपको एक मंथ पूरा का पूरा मिलता है। ज़रूरी नहीं है आप एक तारीख को ही ऐड हो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और budget के लिए हम बेसिकली लाइव आएँगे, स्पेशल सेशन भी लेंगे फ्राइडे, सैटरडे, संडे तक। तो देखते हैं कैसे क्या रहता है और मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। किसी भी, किसी ग्रुप से जुड़ना तो दिए गए नंबर पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं।